तो दोस्तों, अपने राशन कार्ड की ई केवाईसी या फिर आधार सीडिंग का कैसे पता लगाएं कि अपनी ई केवाईसी हुई है या नहीं हुई है, चाहे वो nfsa या khadya surksha का राशन कार्ड हो या फिर कोई साधारण राशन कार्ड हो, वो भी घर बैठे अपने खुद के मोबाइल से बिना किसी ई मित्र की मदद से। और जब आप RAJ GURU JI के साथ जुड़े हो तो आपको फ्री वाली चीजें तो ही सिखाएगा ना। अब कुछ हमारे ई मित्र वाले साथी नाराज हो सकते हैं कि RAJ GURU JI आप तो हमारी दिहाड़ी है वो खो रहे हो। खैर कोई बात नहीं, ऐसा चलता रहता है। नमस्कार साथियों, मैं हूं आपका अपना साथी RAJ GURU JI। दोस्तों सबसे पहले दो इंपॉर्टेंट जानकारी देखिए, यदि आप nfsa या khadya surksha से जुड़े हुए और अभी तक आपने अपने राशन कार्ड की ई केवाईसी को कंप्लीट नहीं किया है तो 31 अक्टूबर 2024 तक है करवा लीजिएगा, अन्यथा इसके बाद है आपको अपना राशन है वो नहीं मिलेगा। इसके अलावा दूसरी इंपॉर्टेंट जानकारी देखिए, आज से 2-4 दिन पहले मैंने मेरा Ration 2.0 एक मोबाइल एप्लीकेशन के बारे में आपको बताया था। बहुत ही अच्छी मोबाइल एप्लीकेशन है राशन कार्ड को लेके। यदि आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखा है तो देख लीजिएगा, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वो मिल जाएगा। और जब मैं उस वीडियो में उस एप्लीकेशन के बारे में बता रहा था तो यहां पे देखिए हर एक मेंबर की केवाईसी का स्टेटस है वो भी मैं उसमें दिखा रहा था। तो अधिकतर साथियों की केवाईसी के स्टेटस में नो नो है वो आ रखा था। इसका मतलब है कि उन्होंने ई केवाईसी नहीं करवाई। लेकिन मेरे पास ज्यादातर साथियों के मैसेज आने लगे कि RAJ GURU JI हम तो यहाँ पे हमारी ई केवाईसी वो कंप्लीट करा चुके हैं, गुट्ठा है वो भी अपन टिकवा चुके हैं, लेकिन फिर भी यहाँ पे स्टेटस में नो क्यों आ रखा है। तो साथियों आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूंगा, देखिए ये जो मोबाइल एप्लीकेशन है वो नई नई मोबाइल एप्लीकेशन है, इसमें कुछ टेक्निकल समस्याएं, धीरे धीरे सभी समस्याओं का समाधान वो कर लिया जाएगा। टेक्निकल इश्यू होने के कारण यहाँ पे केवाईसी के स्टेटस में आपको यहाँ पे नो दिखा रहा है। खैर कोई बात नहीं, उसको एक बार साइड में आप रख दीजिएगा। केवाईसी का एक अल्टरनेट आपको बता रहा हूं। देखिए यहाँ पे साथ साथ में आप मोबाइल की स्क्रीन है वो देख लीजिएगा, मैं आपको यहाँ पे प्रोसेस है वो करके दिखाने वाला हूं। करना क्या है कि देखिए आपको अपने मोबाइल में एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करना है। सबसे पहले गूगल प्ले स्टोर है आपको अपने मोबाइल में ओपन कर लेना है। और यहां पे देखिए ये जो सर्च बार दे रखी है, यहां पे आपको ढूंढना है जन सूचना पोर्टल। जन सूचना पोर्टल जो कि देखिए सबसे ऊपर आ चुका है, ठीक है। ये नाम है, इस तरह का लोगो है, इसे आप अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लीजिएगा। मैं ऑलरेडी इसको इंस्टॉल है वो कर चुका हूं, मैं डायरेक्टली इसे यहीं से ओपन करता हूं। जब पहली बार आप इसे ओपन करोगे तो इस तरह का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। यहां पे देखिए काफी सारे ऑप्शन है वो दिखाई देंगे। यहां पे एक ऑप्शन आपको मिलेगा, यहां पे योजनाओं के लाभार्थी।
इस वाले ऑप्शन पे आपको यहां पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो यहां पे देखिए काफी सारे ऑप्शन हैं आपको यहां पे नजर आएंगे। यानी अपने राजस्थान से अलग-अलग प्रकार की जो भी योजनाएं जुड़ी हैं, सभी योजनाओं की जानकारी आप इस एप्लीकेशन के माध्यम से है वो ले सकते हैं। अब यहां पे देखिए सबसे ऊपर आपको सर्च बार वो दिखाई दे रही और यहां पे लिखा है योजनाओं को ढूंढे, ठीक है। यहां पे आपको एक संख्या लिखनी है 125, इस तरह से 125 है वो लिख दीजिएगा। अभी 125 क्यों लिखिए, क्योंकि हमें केवाईसी का स्टेटस चेक करना है। तो जो एप्लीकेशन है वो 125 नंबर पे, देखिए यहां पे 125 नंबर आ रखा है और यहां पे देखिए लिखा हुआ है list of Aadhaar seeded, Aadhaar not seeded, ठीक है। तो इसको आपको यहां से ओपन करना है या इसके ऊपर आपको यहां पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो फिर से देखिए आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे। तो आपको ये दूसरा वाला जो ऑप्शन है ना, check your ration card has Aadhaar seeded और नॉट सीडेड, नीचे वाले ऑप्शन पे आपको यहां पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे सबसे पहले यहां पे आपका जो भी जिला है उस जिले को यहां से सिलेक्ट है वो कर लीजिएगा। जैसे मैंने झुंझुनू जिले को है सिलेक्ट कर लिया। चलिए इसके बाद नीचे यहां पे देखिए आपका जो राशन कार्ड नंबर है वो आपको यहां पे डालना है। तो मैं यहां पे राशन कार्ड नंबर है वो डाल देता हूं, पेस्ट करता हूं डायरेक्टली, ठीक है। इसके बाद यहां पे नीचे खोजे वाला ऑप्शन है, इस पर आपको यहां पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद जो राशन कार्ड नंबर हमने डाले हैं तो जो भी परिवार उस राशन कार्ड से जुड़ा हुआ है उसकी डिटेल आपको कुछ इस तरह से वो दिखाई देगी। राशन कार्ड नंबर आ रखे हैं, कितने कैंडिडेट जुड़े हुए हैं, उनका नाम आपको यहां पे वो दिखाई दे रहा है। अब इसको थोड़ा सा आगे आपको करना है, इस तरह से खिसका लेना है मोबाइल को, ठीक है ना। इस तरह से आपको यहां पे खिसकाना है और देखिए सबसे लास्ट में यहां पे लिखा हुआ है, एक सेक्शन बना हुआ है, कॉलम बना हुआ है, Aadhaar seeded yes no, Aadhaar seed है या नहीं है। इस वाले कॉलम में यहां पे देखिए अगर यहां पे येस आ रखा है, ठीक है ना, तो इसका मतलब है आपके राशन कार्ड की ई केवाईसी या आधार सीडिंग है वो कंप्लीट हो चुकी है। चाहे आपका nfsa ration card हो या फिर आपका साधारण राशन कार्ड हो। वैसे तो देखिए साधारण राशन कार्ड की ई केवाईसी भी जरूरी है, लेकिन यदि आपको khadya surksha से यदि आप जुड़े हुए हो, राशन आपको लेना, तो आपके लिए ये केवाईसी इंपॉर्टेंट बन जाती है। ये केवाईसी आपको यहां पे करवाना है। यहां पे देखिए मेरे देखने में ये आया है कि कुछ ऐसे परिवार हैं जिनके यहां पे 10 मेंबर जुड़े हुए, लेकिन 5 मेंबर की केवाईसी कंप्लीट है, बाकी 5 की नहीं है। तो आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूंगा, जितने भी आपके राशन कार्ड में मेंबर जुड़े हुए सबकी ई केवाईसी आपको कंप्लीट करवाना। अगर ये केवाईसी कंप्लीट नहीं है तो क्या करना, कहां से करवाना है। देखिए आपके गांव के अंदर जो khadya surksha जहां से अपन राशन प्राप्त करते हैं उस दुकान के ऊपर आपको जाना है और वहां पे देखिए वो पोस्ट मशीन होती है ना, एक छोटी सी एटीएम मशीन होती है, वहां पर आपको व्यक्तिगत जाना पड़ेगा, आपको अपना आधार कार्ड साथ में लेके जाना है और जिन मेंबर की केवाईसी नहीं हुई है उनको भी आपको साथ में लेके जाना और फिर अपना अंगूठा वगैरह वगैरह टिकवा दीजिएगा और आपकी केवाईसी वो कंप्लीट हो जाएगी। बस ये एप्लीकेशन है, इस एप्लीकेशन से आप घर बैठे अपना स्टेटस वो पता लगा सकते हैं। आशा रखता हूं ये जानकारी आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। अगर वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। इसके अलावा राशन कार्ड की ई केवाईसी को लेके या राशन कार्ड को लेके जो भी आपके सवाल हैं कमेंट कर दीजिएगा। अपना इंस्टाग्राम है, वहां पर भी मैसेज कर सकते हैं, वहां पर भी आपकी मदद करने की कोशिश करूंगा। अगर वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा और फिर कहूंगा अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।